तो पांच राज्यों के चुनाव का जो महा एग्जिटपोल है उसमें राजस्थान, मध्य प्रदेश में बीजेपी को बढ़त की जानकारी है।
तो बीजेपी को बढ़त मिली है। तेलंगाना, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस को बहुमत, मिजोरम में त्रिशंकु सरकार के आसार। तीन दिसंबर को होगी वोटों की गिनती। और देखिए मतगणना से पहले जो यहां पर एग्जिट पोल यहां पर सामने आए हैं और कहीं ना कहीं सभी को एक बड़ा झटका लगा है। एक तरफ देखिए बीजेपी को बढ़त मिलती हुई नजर आ रही राजस्थान और मध्य प्रदेश में, तो वहीं तेलंगाना, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस को बहुमत मिलती हुई नजर आ रही है।
मिजोरम में त्रिशंकु सरकार के आसार। और इस खबर पर करते हैं बात, हमारी बड़ी टीम ग्राउंड से डिप्लॉयड है। हमारे साथ प्रमोद शर्मा भोपाल से, गुड मॉर्निंग। शशि मोहन शर्मा है जयपुर से, राजेश निषाद छत्तीसगढ़ से रिपोर्ट कर रहे हैं, प्रसाद भोसेकर हैदराबाद से हमारे साथ है। सभी को गुड मॉर्निंग। सबसे पहले प्रमोद शर्मा आपके पास जाऊंगी और शशि मोहन भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। शशि मोहन, जो सरकार बनने के आसार नजर आ रहे हैं, जो रिवायत रही है सूबे की और जो तस्वीर महा एग्जिटपोल की नजर आ रही है, किस तरीके के पॉलिटिकल रिएक्शन सामने आ रहे हैं, अगर आप बेहतर तरीके से ग्राउंड से बता पाए तो।
उन्नीस सौ तिरानवे के बाद से पिछले तीस साल में प्रदेश में एक रिवाज ये रहा कि हर पाँच साल में सरकार बदलती है, सत्ताधारी पार्टी बदल जाती है, कभी कांग्रेस कभी बीजेपी और फिर उसके बाद में दूसरी पार्टी। और अब की बार नेताओं के दावे अलग-अलग रहे। कांग्रेस के नेता ये कहते रहे कि रिवाज बदलेगा, सरकार नहीं बदलेगी, और बीजेपी के नेता ये कहते रहे कि सरकार बदल रही है, सरकार जा रही है। लेकिन जब से एग्जिट पोल के रुझान आए हैं, हालांकि एग्जिट पोल में दावा ये किया जाता है रिजल्ट से पहले रिजल्ट, लेकिन एग्जिट पोल सटीक कितने हैं, क्या स्थिति बन रही है। छह एग्जिट पोल आए हैं जिनमें से चार सीधे तौर पर बीजेपी की सरकार बनाते हुए दिख रहे हैं या बीजेपी को बड़ी बढ़त स्पष्ट बहुमत की तरफ दिखा रहे हैं, जबकि एक कांग्रेस को बढ़त दिखा रहा है और एक में मिक्स ट्रेंड है, दोनों के पास में बहुत नज़दीकी मुकाबला बताया जा रहा है। इसके बाद से बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियों के नेता सक्रिय हो गए हैं। निर्दलीय प्रत्याशी, जो मजबूत निर्दलीय प्रत्याशी हैं, जो जीतने की क्षमता रखते हैं, उनके फोन देर रात तक गनगनाते रहे। हमारे पास में जो जानकारी आई है उसके मुताबिक किशनगढ़ से सुरेश टांक, जो पहले भी विधायक रहे हैं, पाँच साल सरकार को समर्थन दिया है, साथ में लूणकरणसर से प्रभु सारस्वत, इसके साथ में शाहपुरा से
बिल्कुल, यहां तो अगर जयपुर की अगर बात करें, राजस्थान की बात करें तो कांग्रेस को कहीं ना कहीं झटका लगता हुआ नजर आ रहा है एग्जिट पोल में।
जो बेनीवाल हैं, आलोक बेनीवाल, उनके पास में फोन पहुंचा है।
लेकिन अगर दूसरी तरफ अगर छत्तीसगढ़ की बात करें, हमारे साथ हमारे सहयोगी राजेश निषाद हैं। छत्तीसगढ़ में राजेश, जिस तरह से कांग्रेस, जाहिर तौर पर कांग्रेस काफी खुश होगी एग्जिट पोल्स को लेकर, और ऐसे में देखिए बैठकों का दौर भी शुरू हो रहा है।
निश्चित तौर पे चूंकि जिस तरह से एग्जिट पोल के जो नतीजे जो सामने आए हैं वो निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं चौंकाने वाले हैं। चूंकि छत्तीसगढ़ के इतिहास में पहली बार लगातार congress की जो है सरकार बनती दिख रही है। चूंकि पहली यदि हम बात करें तो सबसे पहले छत्तीसगढ़ में congress की सरकार थी, उसके बाद बीजेपी की सरकार आई और बीजेपी लगातार back to back hat trick जीत का कहीं ना कहीं दर्ज जो है वो की थी। उसके बाद congress की सरकार आई 2018 में। congress की सरकार आने के बाद अब चूंकि जिस तरह से एग्जिट पोल के जो नतीजे इस वक्त सामने आए हैं उस पे सीधे तौर पे ये कहा जा रहा है कि congress रिपीट है। मतलब हालांकि उतना ज्यादा अंतर नहीं है सीटों का, चूंकि congress भाजपा भी कहीं ना कहीं फाइट करते हुए नजर आ रही है। हालांकि नतीजे क्या होंगे ये तीन तारीख को ही पता चलेगा कि जनता ने किस पर भरोसा जताया है। लेकिन जिस तरह से जो सामने आए हैं नतीजे वो निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं congress की सरकार बनती हुई दिखाई दे रही है। हालांकि जिस तरह से जो दावे इस वक्त भाजपा और congress.
बिल्कुल राजेश निषाद, हम लौटेंगे आपके पास, आप रायपुर से रिपोर्ट करें। इस बीच एक ब्रेकिंग न्यूज है, देखिए जो MahaExitPoll है उसके बाद जो बैठकों का दौर है वो शुरू होता हुआ छत्तीसगढ़ के रायपुर में आज congress कोर कमेटी की बैठक को बुलवाया गया।
वहीं दूसरी तरफ देखिए, बीजेपी राष्ट्रीय महासचिवों की आज बैठक करने वाली है। congress कोर कमेटी की बैठक रात साढ़े आठ बजे होगी। इसमें मुख्यमंत्री भूपेश बघेल खास तौर पर शामिल होंगे।
तो करीब पांच बजे पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा की अध्यक्षता में इस बैठक को बुलवाया गया और इस बैठक में पांच राज्यों के चुनाव, आगामी जो संगठनात्मक विस्तार है, एक्सपेंशन है, उसको लेकर चर्चा होगी। इस बीच भोपाल जाएंगे हमारे तमाम रिपोर्टर्स अलग अलग राज्यों से हमारे साथ हैं। भोपाल से हमारे साथ हमारे रिपोर्टर जुड़ रहे हैं, उनके पास मैं जाऊंगी। प्रमोद, प्रमोद देखिए जिस तरीके से तस्वीर नजर आ रही है और जो तासीर है वो बदलती भोपाल की, मध्य प्रदेश की नजर नहीं आ रही है। MahaExitPoll के आंकड़े दर्शा रहे हैं कि जो सत्तारूढ़ पार्टी है उसका दबदबा कायम रहेगा। तो कौन सा मुद्दा किस पर भारी होगा वो तो रिपोर्ट कार्ड तीन दिसंबर को बताएगा, लेकिन मौजूदा आंकड़ों के बाद सियासी हलकों में हलचल कितनी तेज है? प्रमोद शर्मा।
देखिए, मध्य प्रदेश में कोई मुस्कुरा रहा है तो कि, किसी की मुस्कुराहट को के जो है वो मायूसी में तब्दील होती नजर आ रही है। एग्जिट एग्जिट पोल है वो दो दिन नतीजों से ठीक पहले देखिए दिलों की धड़कन बढ़ाने वाले हैं और ज्यादातर जो रुझान है वो बीजेपी के पक्ष में आ रहे हैं और बीजेपी गदगद नजर आ रही है। सीएम शिवराज जिनके चेहरे को बैक किया गया, पीएम मोदी के चेहरे पर मध्य प्रदेश में बीजेपी ने अपने ट्रेंड से हटकर इलेक्शन लड़ा और तो बीजेपी कहने लगी है पीएम का चेहरा काम कर गया। तो दूसरे अब congress पार्टी जो मध्य प्रदेश में अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही थी वो एग्जिट पोल को नकारती नजर आ रही है। खैर ये आने वाला समय बताया गया नहीं, दो दिन दूर है और अब दो दिन बाद नतीजे आएंगे और नतीजे साफ कर देंगे कि एग्जिट पोल कितने सटीक हैं। यदि हम 18 के 2018 विधानसभा चुनाव के एग्जिट पोल की बात करें तो देखिए ज्यादातर जो एग्जिट पोल है वो रॉन्ग साबित हुए थे, यानी गलत हुए थे। कुछ ही एग्जिट पोल है वो जो राइट साबित हुए थे। लिहाजा क्या 18 की तरह एग्जिट पोल देखिए क्या सटीक नहीं रहेंगे या या फिर कुछ और उलटफेर होने वाला है या आने वाले।
बिल्कुल, ये तो तीन दिसंबर को देखिए साफ हो जाएगा। साथ ही हमारे साथ प्रसाद भोसेकर भी बने हुए हैं हैदराबाद से। प्रसाद, जरा वहां का हाल बताइए, एग्जिट पोल आने के बाद किस तरह की हलचल देखने को मिल रही है, नकारा जा रहा है या अपनाया जा रहा है?
देखिए, कल जब से पोलिंग खत्म हुआ है तो किसी की नींद उड़ गई है या फिर कोई आराम से सो रहा है। तो जहां तक तेलंगाना की बात है तो congress जरूर काफी उत्साहित नजर आ रही है। जिस प्रकार से एग्जिट पोल्स में उनको नंबर्स दिखा रहे हैं, वहीं कहीं ना कहीं भारत राष्ट्र समिति के खेमे में मायूसी नजर आ रही है। लेकिन रिजल्ट्स के दिन ही पता चल पाएगा तीन तारीख को जिस प्रकार से रुझान आ रहे हैं। और चुनाव के पहले भी ये पर्सपेक्टिव और नैरेटिव हमको देखने को मिला कि congress जो है काफी आगे चल रही है पर्सपेक्टिव और नैरेटिव में। और यही जो है बात कल काफी लोगों से हमने भी बात की तो उनका कहना है कि अभी बदलाव चाहिए, लेकिन भारत राष्ट्र समिति को भी दरकिनार नहीं कर सकते, वो भी उतने ही स्ट्रांग प्लेयर है क्योंकि केसीआर ने 2014 और 18 में जबरदस्त प्रदर्शन किया। तो आज आज का जो दिन है तो ये देखना पड़ेगा कि क्या-क्या यहाँ पर होता है। congress कहना पड़ेगा कि जरूर आश्वस्त नजर आ रही है।
बिल्कुल, हमारे साथ हमारे तमाम रिपोर्टर्स इन महा एग्जिट पोल्स पर बातचीत करने के लिए अलग अलग शहरों से जुड़े हुए थे। सत्ता के इन आंकड़ों के जो नतीजे हैं कितने सटीक साबित होते हैं, तीन तारीख को रिपोर्ट कार्ड आएगा सुप्रीत और सारी तस्वीर साफ होगी।
Zee News.